प्यारे दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
दूर एक जंगल में रानो चिड़िया अपने पति टुना चिड़ा के साथ रहा करती थी।
रानू चिड़िया पेट से थी, उसका अंडा बस होने ही वाला था। अजी, घर का सारा राशन खत्म हो गया है, आप जाकर के कुछ थोड़ा अनाज इकट्ठा कर ले। मैं आपके साथ चलती, लेकिन मैं नहीं जा सकती हूँ क्योंकि मेरे पेट में बहुत ज़ोरों का दर्द हो रहा है। चिड़िया चिड़े से ऐसा कहती है।
हाँ ठीक है, तुम मत जाओ, क्योंकि कभी भी अंडा बाहर आ सकता है। तुम घर पर ही रुको, मैं अभी जाकर अनाज इकट्ठा करके लाता हूँ।
टुना चिड़ा ऐसा कहकर वहाँ से चला जाता है। फिर वह एक खेत में पहुँच जाता है और उस खेत से कुछ गेहूँ की बालियाँ लेकर फिर अपने घर की तरफ निकल पड़ता है। फिर चिड़ा अनाज लेकर घर वापस आ जाता है। फिर वह देखता है कि चिड़िया अंडे के ऊपर बैठी हुई है। वह अंडे को देखकर बहुत खुश होता है।
अब तो हमारा बेटा आने वाला है, बस अब कुछ समय का और इंतज़ार करना होगा।
जी, बेटा ही क्यों, बेटी क्यों नहीं? बेटी भी तो हो सकती है ना।
बेटी नहीं, बेटा ही होगा, देखना तुम।
फिर ऐसे ही धीरे धीरे कुछ दिन गुजरते चले जाते हैं और चिड़िया एक प्यारी सी बेटी को जन्म देती है और वह अपने पति टूना से कहती है, देखिए जी, कितनी प्यारी बेटी हुई है हमारी। ये सब सुनकर टूना चिड़ा गुस्से में आ जाता है और बोलता है,
नहीं नहीं, हमें तो बेटा ही होना था, बेटा ही होना चाहिए था, बेटी कैसे हो गई? मैं बेटी बिल्कुल भी पसंद नहीं करता हूँ, मैं इसे अभी ही मार देता।
फिर चिड़िया अपनी बेटी को अपने पीछे छुपा लेती है। अजी, आप कैसी बातें कर रहे हैं? ये हमारा बच्चा है, बेटी हो या बेटा क्या फर्क पड़ता है, ये हमारी बेटी है।
मुझे बहुत फ़र्क पड़ता है, मुझे बेटा ही चाहिए था।
चिड़िया सोचने लगती है कि अभी टुना चिड़ा के गुस्से को शांत करना ही बेहतर होगा। उसे अपनी बेटी की बहुत चिंता थी। वह टुना चिड़ा से कहती है, जी, ये हमारा पहला बच्चा है, हो सकता है कि अगला बच्चा बेटा ही हो, इसलिए आप इसे छोड़ दें। फिर टुना चिड़ा वहाँ से गुस्से में चला जाता है।
समय बीतता जाता है और फिर कुछ समय बाद चिड़िया फिर से पेट से होती है और एक अंडा देती है। फिर उस अंडे से एक बेटी को जन्म देती है। ऐसा करते करते उसकी नौ बेटियाँ हो जाती हैं। अब वह दसवीं बार फिर से पेट से थी।
ये क्या रानो चिड़िया, अब हमारी दसवीं भी बेटी हुई? मैं तो बेटा चाहता था, अब मैं और बर्दाश्त नहीं करूँगा। रानो, तू बहुत मनहूस है, सारी बेटियाँ ही पैदा हुई, एक भी बेटा पैदा नहीं हुआ। तुम और अपनी इन मनहूस बेटियों को लेकर के इस घर से बाहर निकल जाओ। मैं तुम्हें कल तक का समय देता हूँ, उसके बाद इस घर में तुम और ये तुम्हारी मनहूस बेटियाँ मुझे दिखाई नहीं देनी चाहिए।
जी, आप हमें घर से ना निकालें, हम घर छोड़ के कहाँ जाएँगे? आप ही बताएँ, इन बच्चियों का इसमें क्या कसूर है? मैं इन बच्चियों को लेकर कहाँ जाऊँगी, कहाँ रहूँगी? चिड़िया ऐसा कहती रहती है, पर उस चिड़े को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है और वह वहाँ से उठकर चला जाता है। अगली सुबह हो जाती है। चिड़िया रात भर बैठी रहती है, उसे तो रात भर नींद ही नहीं आती है। तभी उसे आवाज़ सुनाई देती है,
रानो, रानो, रानो चिड़िया, बाहर आओ, जल्दी बाहर आओ।
तभी चिड़िया घर से बाहर आ जाती है और देखती है कि टूना चिड़ा ने दूसरी शादी कर ली और वह रोने लगती है।
देख रानो, मैंने दूसरी शादी कर ली है, अब मुझे तेरी कोई ज़रूरत नहीं है। अब तू अपनी मनहूस बेटियों को लेकर इस घर से निकल जा।
चिड़ा जी, आपने मेरे होते हुए दूसरी शादी कर ली और मुझे बताया भी नहीं। अब मैं अपनी बेटियों को लेकर कहाँ जाऊंगी?
ये सब कुछ मैं कुछ नहीं जानता हूँ, तुम बस इस घर से बाहर निकलो।
चिड़िया चुप हो जाती है और कुछ नहीं कहती और रोते हुए उस घर से निकल जाती है। चिड़िया वहाँ से चली जाती है। चिड़िया अपने बच्चों के साथ उस घर को छोड़कर वहाँ से चली जाती है। अब उसे एक नया घर ढूंढना था अपने बच्चों के लिए। नया घर ढूंढने के लिए निकल पड़ती है। चिड़िया और उसके बच्चे एक डाल पर आकर बैठ जाते हैं और चिड़िया की बेटी उससे पूछती है, माँ, अब हम किस घर में जाएंगे? हमारा तो कोई घर ही नहीं है ना।
अब हम कहाँ जाएँगे, कहाँ रहेंगे? चिड़िया की बेटी इतना कह ही रही होती है, तभी उसे वहाँ पर एक घर दिखाई देता है। माँ, वो देखिए, वहाँ पर एक घर दिख रहा है, चलिए उसी में चलते हैं। हाँ बेटा, दिख तो रहा है, पता नहीं किसका होगा, चलो तब तक के लिए हम उसी में चलते हैं। फिर रानो चिड़िया अपने बच्चों को लेकर उस घर के अंदर चली जाती है। चिड़िया और उसके बच्चे उस घर में आकर बैठ जाते हैं। फिर चिड़िया अपने बच्चों से कहती है, बच्चों तुम सब घर पर ही रहना, मैं बाहर काम ढूँढने जा रही हूँ, बाहर बिल्कुल भी मत निकलना। माँ, मुझे बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दो ना। बेटे, मैं काम ढूँढने जा रही हूँ, जब मैं वापस आऊँगी फिर आपके लिए मैं भोजन लेते आऊँगी। माँ, मैं भी चलूँगी आपके साथ काम ढूँढने के लिए, मैं आपकी काम में मदद करूँगी। नहीं बच्चे, आप अभी छोटे हैं, आप अभी घर पर रुकें और अपनी छोटी बहनों का ध्यान रखें। मैं अभी काम ढूंढकर और खाना लेकर वापस आती हूँ। फिर चिड़िया वहाँ से काम ढूँढने के लिए चली जाती है। चिड़िया उड़कर जा रही होती है, तभी उसे एक बड़ा सा घर दिखाई देता है। वह वहीं पर रुक जाती है और आवाज़ लगाती है। तभी वहाँ पर सेठानी हरी तोती आ जाती है। सेठानी जी, अगर कोई काम हो तो मुझे दे दें, मुझे काम की बहुत ज़रूरत है, मेरे बच्चे भूखे हैं, मुझे उन्हें खाना देना है। हाँ, काम तो बहुत है, मेरे घर में काम वाली भी नहीं आ रही है कुछ दिनों से, उसकी जगह पर तुम काम कर लेना। फिर चिड़िया उस तोती के घर में काम करने लगती है। इसी तरह कुछ साल बीतते चले जाते हैं। चिड़िया धीरे धीरे पैसे इकट्ठे करके अपने लिए खुद का खेत खरीद लेती है और अपनी बेटी के साथ खेतों में काम करती है। माँ, इस बार की फसल कितनी अच्छी आई है, इस बार बाजार में अच्छे दाम मिलेंगे अपनी फसल के। हाँ बेटे, आप सच कह रहे हैं। रानो चिड़िया अब दूसरों के घर में काम करने नहीं जाती थी, वह अपने खेतों में ही फसल उगाती और उसे बाजार में जाकर के बेच आती थी। दूसरी तरफ टूना चिड़ा का बेटा एक नंबर का नालायक निखट्टू था।
चल बेटे मिंटू, मेरे साथ खेत पर काम करने चल।
मैं क्यों जाऊँ खेत पर काम करने? आप खुद जाओ, आपका खेत है, आप देखो। मैं थोड़ी ना कोई काम करूँगा, मैं काम करने के लिए नहीं बना हूँ।
देख रही हो मिंटू की माँ, मिंटू कैसी बातें कर रहा है।
मेरा बेटा एकदम ठीक कह रहा है। तुम्हें ज़्यादा परेशानी है तो तुम इस घर से निकल जाओ, वरना मैं अपने भाइयों को बुलाकर तुम्हारी अच्छे से खातिरदारी कराऊँगी। दोनों माँ बेटे मिलकर उस चिड़ा को घर से निकाल देते हैं। एक नदी पर चिड़िया पानी पीने के लिए उतरती है। देखती है कि कोई रो रहा है। वह मुड़कर देखती है तो देखती है वो तो टूना चिड़ा है। और वो टूना चिड़ा के पास जाती है और उससे पूछती है, आप यहाँ क्यों बैठे हैं और आप रो क्यों रहे हैं? आपकी पत्नी कहाँ है? और आपका तो बेटा भी है ना, तो फिर आप यहाँ क्यों बैठे हैं?
हाँ, मेरा बेटा भी है जो एक नंबर का निखट्टू है, दिन भर घर पर पड़ा रहता है, कोई काम नहीं करता और उसकी माँ उसका ही पक्ष लेती है। मैं उससे जब भी कोई काम करने के लिए कहता हूँ, उसकी माँ और वो दोनों मिलकर मुझे धमकियाँ देते हैं। आज तो उन दोनों ने मुझे घर से ही निकाल दिया। रानो, मुझे माफ़ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है जो मैंने तुम्हें और अपनी बेटियों को घर से निकाल दिया।
हर गलती की माफ़ी नहीं होती है। आज मैं और मेरी बेटी बहुत खुश हैं और अच्छे से जीवन जी रहे हैं। सब कुछ बेटा ही नहीं होता है, बेटियां भी बेटों से ज़्यादा होती हैं। इतना कहकर चिड़िया वहाँ से घर के लिए चली जाती है और चिड़ा वहीं बैठकर रोता रहता है।